हेलो फ्रेंड्स, आज हम गराडू की बहुत ही टेस्टी रेसिपी बनाने जा रहे हैं। ये मैंने एक बाज़ार से गराडू लाई हूँ। इसको अच्छे तरह से आप धो लीजिए, पोंछ लीजिए और कपड़े से थोड़ा सा रगड़ भी लीजिए। दिखने में ये मोटे शकरकंद की तरह होते हैं। आप हाथों में हल्का सा तेल लगाकर इसके छिलके उतार लीजिए चाकू से या फिर पीलर से। दोस्तों, ये थोड़े से चिकनापन लिए होते हैं, जिस तरह से अरबी में थोड़ी सी चिकनाहट होती है उसी तरह से, और ये बहुत जल्दी छीलते ही काले काले भी पड़ जाते हैं। जैसे हम बैंगन काटते हैं तो काले पड़ जाते हैं ना, ठीक उसी तरह से। आप पानी में इसको दो तीन बार अच्छी तरह से धो लीजिए। जब आप इसकी स्लाइस कर लें, आप इसको गोल, चौकोर या फ्रेंच फ्राइज़ की तरह लंबे शेप में भी काट सकते हैं। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। मैं इसको इस तरह से काट रही हूँ क्योंकि ये बहुत ही चिकने लग रहे हैं और लंबे काटने में थोड़े से ये सख्त भी है। इस तरह से आप जब सारी स्लाइस कर लें तो आप इसको दो तीन बार अच्छी तरह से पानी से धो लें ताकि उसकी चिकनाहट निकल जाए। फिर एक सूती कपड़े पर आप इनको फैला कर थोड़ा सा इनका पानी सोख लें ताकि तलते समय इनमें पानी नहीं रहे और हमें छींटे नहीं लगे। एक कढ़ाई में या पैन में आप तेल रख लीजिए फ्राई करने के लिए। तेल जब अच्छा तेज गर्म हो जाए दोस्तों, आप इसमें गराडू के स्लाइस डाल दीजिए। थोड़ी देर बाद आँच, शुरू में आँच तेज रखिए और थोड़ी देर बाद इसकी आँच को मीडियम रख दीजिए। दोस्तों, गराडू की रेसिपी बहुत ही स्वादिष्ट है, बिल्कुल उसी तरह लगती है खाने में जिस तरह से हम आलू के फ्रेंच फ्राइज या टुकड़े कर कर तलते हैं। गराडू की चाट भी आलू की तरह ही यूज़ होती है। जिस तरह से हम आलू को उबाल कर मैश करके चाट बनाते हैं, टिकिया बनाते हैं, उसी तरह से आप गराडू को भी उबाल कर मैश करके टिकिया बना सकते हैं। इंदौर की बहुत फेमस रेसिपी है, स्ट्रीट फूड है। सर्दियों में गराडू ज़रूर खाना चाहिए दोस्तों। गराडू सर्दी में ही आते हैं और इनमें गर्माहट भी रहती है। इनको खाने से हमारे शरीर में गर्माहट मिलती है। दोस्तों, जब ये आधे पक जाए, हल्के हल्के गोल्डन ब्राउन हो जाए, तब आप इनको एक बार थाली में निकाल लीजिए। थोड़ी सी देर पाँच दस मिनट के लिए रखिए और फिर हम इन्हें वापस से तल लेंगे।
वापस तेल को तेज़ गर्म कीजिए और ये जो तले हुए हमने फ्राइड गराडू निकाले हैं, इनको वापस से आपका पैन में डालिए और थोड़े कुरकुरे होने तक, गोल्डन होने तक आप इनको सेकिए, तलिए। दोस्तों, आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके बताइए। कि आपके यहाँ भी गराडू खाया जाता है, आप गराडू को किस तरह से काम में लेते हैं, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। आँच एकदम फुल नहीं रखनी है, थोड़ी देर बाद फ्लेम को मीडियम कर देना है ताकि अंदर से भी सिक जाए, वरना क्या होता है कि ऊपर से तो ये सख्त हो जाते हैं पर अंदर से थोड़े से गीले गीले रह जाते हैं नरम से। दोस्तों, तलने के बाद जब हम इनको झारी से टच करते तो ये सख्त से कुरकुरे से लगते हैं। ये हमारे गोल्डन ब्राउन फ्रेंच फ्राइज़ कह लीजिए सिक कर तैयार हो गए हैं। अब आप इन्हें एक प्लेट में निकाल लीजिए। आप चाहे तो इन्हें टिश्यू पेपर पे भी निकाल सकते हैं ताकि एक्स्ट्रा ऑयल निकल जाए। यकीनन ये रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आएगी। अगर आपने अभी तक गराडू नहीं खाए हैं तो प्लीज़ आप लेकर आए और उसे इस तरह से बनाएं। बच्चों के स्नैक्स के रूप में बहुत अच्छे लगते हैं। मैंने इसमें ऊपर से सेंधा नमक डाल दिया, आप चाहे तो सिंपल नमक भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा चाट मसाला, थोड़ा सा ziravan और सिका भुना हुआ जीरा पाउडर मिलाइए। इनको अच्छी तरह से आप मिक्स कीजिए। मसाले आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं, कम ज़्यादा, या जो नहीं डालना उसको हटा भी सकते हैं। बाकी नमक और ziravan तो आप ज़रूर डालिए। अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद दोस्तों आप इस पर नींबू ज़रूर डालिएगा, नींबू से इसका स्वाद बेहतर हो जाता है। तो लीजिए, तैयार है गराडू की गर्मा गर्म स्नैक्स फ्रेंच फ्राई।